स्वागत है दोस्तों आपके अपने YouTube channel ChandanTek and cashback में। आज मैं आपको बताऊंगा एम एस वर्ड में page setup and page layout हम लोग कैसे करते हैं। तो चलिए मैं फटाफट आपको अप्लाई करके बताता हूँ। सबसे पहले आप अपने computer में M S Microsoft Office Word खोल ले। मेरे पास 2007 है, मैं ओपन कर लिया, कोई भी रहे 2003, 2007। उसके बाद आप चले जाए Page Layout पर। फिर उसके बाद आप अपनी मार्जिन जो है उसको सेलेक्ट कर कस्टम मार्जिन कर ले। कस्टम मार्जिन में आप जो है ये जो साइज़ जो है टॉप बॉटम लेफ़्ट राइट ये सब साइज़ जो है आप अथी कर ले, साइज़ अपना जो है लिख ले। जैसे मैं साइज़ रखता हूँ 0.5, 0.5 टॉप पर, 0.5 बॉटम पर, 0.5 लेफ़्ट एंड 0.5 राइट पर। तो आप जो है अपने साइज को जो है फिल कर दे, टॉप बॉटम लेफ़्ट और राइट। उसके बाद आपको लैंडस्केप रखनी है, पोर्ट्रेट आप चूज कर ले। मैं पोर्ट्रेट रखूँगा क्योंकि Print करने के बाद ए फोर साइज जो है पोर्ट्रेट में होती है। ओके कर दे। उसके बाद आप अपनी पेज के ये जो है आपकी पेज की सेटअप हो गई। अब जो है Page border मुझे देनी है, तो Page border के लिए Page border पे चले जाए। आपको जो सा बॉर्डर जो है मतलब लेनी है आप चूज कर ले, डबल लाइन वाली, ट्रिपल लाइन वाली। और उसके बाद जो है आप जो है इसमें बॉर्डर की जो है मोटाई जो है वो सेलेक्ट कर ले। उसके बाद ओके कर दे। ये आपकी हो गई पेज की सेटअप के साथ। उसके बाद Page border जो है इसमें हो गई। पेज पहले सेटअप कर लिया, उसके बाद मैंने Page border ले लिया, ठीक है। उसके बाद आप इसमें कुछ भी टेक्स्ट लिखे, ठीक है। जैसा कि पहले से मेरे पास जो है टेक्स्ट जो है था कॉपी करके रखा था, मैं उसे पेस्ट कर दिया, ठीक है। अब कुछ भी लिखे, ठीक है। स्पेस से जो है इसको टेक्स्ट को जो है बॉर्डर के अंदर लेते आए। कुछ लिख भी ले। उसके बाद आप इसे सेलेक्ट करके कलर भी आप कर सकते हैं, फ़ॉन्ट की साइज़ भी बड़ी कर सकते हैं, छोटी कर सकते हैं, फ़ॉन्ट्स स्टाइल भी चेंज कर सकते हैं, जो करना है आप कर ले।
उसके बाद आप Print Preview अपना एक बार देख ले। पेज को Print करने के पहले एक बार Print Preview देखते हैं कि हमारी जो Print जो होगी तो मतलब क्या किस तरह से जो, जैसे ये ए फोर साइज पेपर है तो मेरी जो Print जो होगी तो क्या मतलब कुछ कट नहीं रहा है टेक्स्ट वगैरह सब, तो एक बार चेक कर ले। उसके बाद हम लोग Print पे मारते हैं। Print Preview का मतलब हुआ कि Print करने के पहले एक बार हम लोग चेक कर लेते हैं। उसके बाद हम लोग Print में चले जाए, फिर जो आप अपनी प्रिंटर को सेलेक्ट कर ले, जितनी कॉपी निकालनी है उसमें आप लिख दें नंबर ऑफ़ कॉपीज़ में दो चार छः, जैसे मुझे चार कॉपी निकालनी है। फिर जो है प्रॉपर्टीज़ में एक बार जा कर के एडवांस में आप अपना पेज देख ले, एक कौन सा साइज़ पेज में निकालना है, ए थ्री, ए फोर, ए फाइव। मुझे ए फोर में निकालनी है, प्रायतर ज़्यादातर Print ए फोर साइज़ में निकलती है। ओके कर लेंगे, यहाँ से कुछ सेटिंग जो है कर लेते हैं। फिर आप सारा सेटिंग होने के बाद ओके कर दें Print के लिए। उसके बाद जो है आपकी जो है Print जो है होना स्टार्ट हो जाएगी। प्रिंटर को जो है मतलब computer से कनेक्ट होनी चाहिए और लाइन दी हुई रहना चाहिए। उसके बाद आप अपने जो भी Page setup किए हैं, जितने पेज कितने कॉपी निकालनी है, आपकी Print होना स्टार्ट हो जाएगी। तो हम लोग दोस्तों इसी तरह से पेज एमएसword में पेज का सेटअप करते हैं और Page Layout करते हैं। पेज मतलब जो है सेटअप से जो है आप अपने सारे जो है बॉर्डर वगैरह सब जो है सेलेक्ट कर ले, पेज की साइज़ वगैरह। तो thanks दोस्तों, इसी तरह लाइक शेयर सब्सक्राइब करें हमारे channel chandantek and cashback को।